पिछले तीन दिन से जो चर्चा सदन में चल रही है ऐसा लग रहा है कि बजट पर भासन देने के बजाए नरेंद्र मुदी जी की अलोचना पर ये पूरा बजट भासन चल रहा है लूडो पता नहीं गौरब गोगोई जी और बाकी लोगों ने खेला है की नहीं खेला है लूडो खेल के 99 पर पहुँचते हैं और जब साप काटता है तो जीरो पर पहुँच जाते हैं अभी पांच साल देखिए पांच साल के बाद मैदान में कहीं नजर नहीं आएगा वही होगा कि 99 पर साप काटेगा और जीरो पर पहुँचिएगा यहीं होने वाला है कई लोगों ने कई पार्टियों ने चर्चा की कई पार्टियों ने चर्चा की कहा कि दो राजियों को खुस करने की बात कुई है ये प्रीपोल एलाइन्स है और हमारा हो या तेल्गू देशम पाटी का हो प्रीपोल एलाइन्स है और यह एलाइन्स फेवी कोल से सटा हुआ है आपके साथ भी रखे आपका चरित्र भी देख चुके हैं गिज की तरह आप लोग नोचते हैं सत्ता मिला नहीं कि कैसे सत्ता को गीशते रहे ये काम करते रहे आप लोग बंद है माने मंत्री राजी रंजन सिंग ये माने मंत्री जी जी के तीसरे कार्ज काल का जो पहला बजट है उसमें चर्चा हो रही है और यह बजट जो है आत्म निरवर भारत मनाने की दिसा में मोधी जी की सरकार का क्या संकल्प है उसको दर्साने वाला बज़े और पिछले तीन दिन से जो चर्चा सदन में चल रही है ऐसा लग रहा है कि बजट पर भासन देने के बजाए नरेंद्र मोधी जी की अलोचना पर ये पूरा बज़ट भासन चल रहा है है बज़ट पर बोलिए और पूरा बिपच्च का जो भासन का जो टोन है वो यह दर्साता है कि जैसे नरेंद्र मोधी जी का चेहरा इनको पसंद नहीं आ रहा हो ये उससे नफरत कर रहे हैं लेकिन अब अगर आप नफरत कर रहे हैं आपको पसंद नहीं आ रहा है तो क्या कर एगा इस देश की जनता ने उनके चेहरे को पसंद किया और तीसरी वार उनको देश की सत्ता समालने की जिम्मेवारी दे साथ बर्स के बाद साथ बर्स के बाद साथ बर्स के बाद साथ बर्स के बाद जैपरकाश जी मोदी जी की उपलबता है मोदी जी की उपलबता है कि साथ बर्स के बाद आजादी के बाद तीस तरी वार किसी को इस देश की सब्ता समालने का मौका मिला है यह उनको बरदास नहीं हो रहा है उनके पेट में दर्द हो रहा है अब सचाई को नहीं पचा रहे हैं अब इस देश की जो सचाई है उसको यह अगर नहीं पचा पा रहे है तो हम लोग का क्या दोस है भाई लेकिन हमारा एक प्रावर से इनको सभापती महुत है कि सचाई को सचाई को जितना जल्दी इनों ने भाशन किया कोई नहीं बोला फिर जो बोल रहे हैं आपका चरित्र भी बता देंगे, आप क्या करते रहें, आप लोगे शेयर से करें, जैपरकाश जी, जैपरकाश जी, मानी जैपरकाश जी, सुन लिए, आप जब बोल रहे थे, समय भी अधिक दिया गया, किसी ने आपको व्याधान नहीं किया, अगर आप खड़े होंगे, न परंपरां सीखिये आपके किसी स्पीच में किसी नहीं व्यक्ता नहीं किया आपको औसर आपकी पार्टी को और है मानी मंत्री जी जो बोल रहे हैं उसका जबाद आपकी पार्टी के नेता दे सवापती महोदै, ये बोल रहे हैं, कुछ दिन हम लोग इन लोग के साथ भी थे, और वहाँ जाके पता चला कि गिध की तरह जैसे लास को नोचने का काम ये लोग करते थे, वहाँ लोग मुझे बिदा हो गए, परणाम करके इधर चले आए, कि भाईया वही काम करते रहो, आ मत्वटाओल करावें, इसकी योजना बनाते थे, हम लोगों ने परणाम किया, इधर चले आए, तो इसलिए छोड़ दीजिए, जरा हम आपको बता देते हैं, तो इसलिए, आप इदर, आप बोलिए, आप साथ शेयर को, सभापती महोदै, सजाईन को सुना नहीं है, रहे हैं सभापती महोदै कि जितना नो, नो, आपकी बेढ़ जाए, सवकत राजी बैठ जाए, नहीं जब आपको आउसर दूँगा, तब आप बोलेंगे, आपको भी नो पॉइंट आफ और, नो पॉइंट आफ और, पीज माननी मनते हैं, सभापती महोदै, इनको हम बता रहे हैं कि जितना जल्दी इस सचाई को पचा लिजिएगा, उतना ही आपके मन को सांती मिलेगी, नहीं तो पूरा मन बिचलित रहेगा आपका, और पांचों सालिसी तरह बिचलित रहेगा, निनानवे का अकड़ा बड़ा खराब होता है सभापती महोदै, लूडो, पर पहुँचते हैं, और जब साप काटता है, तो जीरो पर पहुँचते हैं, यहीं हाल है, तो इसलिए जरा इनको मन की सांती को जितना जल्दी ये सांत कर ले, और देश की सचाई को जितना जल्दी ये स्विकार करेंगे, उतना ही इनके लिए चैन मिलेगा, इनको भी चै मिलेगा और देश को भी चायन मिलेगा और इस देश में जो नरेंदर मोदी जी ने आत्म निर्वर बनाने का जो काम प्रारम किया है वो आगे बढ़ता रहेगा उसमें बैवधान ये नहीं डालने का प्रयास करें सब्सक्राइब आपको बजट समझ में आता आपको बजट में भी बता देंगे एक अगो का बजट का भासन बजट समझ में आ रहा है तीसरे कार्ज काल का जो पहला बजट आया अब इनको नहीं दिखाई पड़ रहा है इनका एक एजंडा रहता था बेरोजगारी है इस देश में रोजगार पर चर्चा नहीं हो रही है इस पहले बजट में 4.1 कड़ोर रुपे ओन कड़ोर लोगों के रोजगार सिजन की च तरचा है वो इनको दिखाई नहीं पड़ रहा है वो इनको दिखाई पड़ेगा भी नहीं चुकि मन तो इनका विचलित है मन इनका असांत है तो वो कहां से दिखाई पड़ेगा इनको अब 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 एक्च्वली अब बास्ताब में हुआ क्या है कि तीसरे कार्ज का का ये पहला बजट आया मोदी जी ने पहला बजट मोदी जी की सरकार में पेस किया और जो पहला गुगली मोदी जी ने फेका है इस बजट के माध्यम से तो ये बोल्ड आउट हो चुके हैं और उसी बोल्ड आउट की छटपटा हाट में ये अपना भावना व्यक्त कर रहे ह बीद्वा बिलाप किया जा रहा है और बीद्वा बिलाप करने से क्या होगा सच्चाई यही है कि देश के प्रधान मंतरी नरिधन वो दीजी है और पूर्ण पहुमत के साथ हैं इस सच्चाई को सुधयर करिए और अभी तो सुरुआत हुआ है, अभी तो सुरुआत हुआ है तब पहला साल है अभी पांच साल देखिए, पांच साल के बाद मैदान में कहीं नजर नहीं आयेगा वही होगा कि 99 पर साप काटेगा और जीरो पर पहुँचियेगा, यहीं होने वाला है कई लोगों ने कई पार्टियों ने चर्चा की कई पार्टियों ने चर्चा की कहा कि दो राजियों को खुश करने की बात कुई है अरे भाई दो राजियों को सरकार बचाने के लिए कई बात की सरकार बचाने के कौन सी बात यह प्रिपोल एलाइंस है और हमारा हो या तेल्गू देशाँ पार्टी का हो प्रिपोल एलाइंस है और यह एलाइंस फेवी को से सटा हुआ है आपके साथ भी रखे आपका चरित्र भी देख चुके है गिज़ की तरह आप लोग नोचते हैं सत्ता मिला नहीं कि कैसे सत्ता को गीचते रहे ये काम करते रहें आप लोग हम लोगों ने परणाम किया और चल दिए इसलिए आज जे डिू हो या टेडी पी हो सत्ता के साथ प्रीपोल एलाइंस में हम लोग सरकार में आये और प्रीपोल एलाइंस पाट साल का पूर्ण बहुमत मिला है आप क्लीन बोल्ड हो चुके हैं किंता मत करिए सवापती महोद है सवापती महोद है सवापती महोद है हम अभी सेख बनर जी जी का भासन पढ़ रहे अच्छा विभाग आपको यही काम तो करते रहे आज तक आप लोग यही काम करते रहे इजी के तरह कैसे नोचना है यह सब नहीं होता है यहाँ आराम करिए महोद है महोद है अभी सेख बनर जी जी का भासन पढ़ रहे थे अभी सेख बनर जी जी ने भासन दिया और कहा कि मोदी जी का 4 जून 2024 को जो पहली सरकार बनी rejected the people of India which was rejected by people of India वार भाई आपके आपके ग्यान का हमको प्रसंसा करना होगा कि पूर्ण बहुमत की सरकार आप कह रहे हैं कि रिजेक्टेट बाई प्लाइन people of India क्या वार फूर्ण भामत नहीं दीखता है इनको अरे सचाही को अभि सेखंबनर जी जी स्वेकार करना चाहिए इन्हों ने कहा क्य behaसन में बक्त तो बदल गया है बक्त तो बदल गया है हां अभि सेखंबनर जी जी बक्त जरूर सवापती महोड है बक्त जरूर बदल गया है बक्त जरूर बना गया है क्योंकि मौदी जी पूर्ण आतम विस्वास और दिर्ः संक्रल्प के साथ तीसरे कार्द़काल में आतम निरृभर बनाने की ओर चल चुके हैं इसलिए बक्त बदल गया है आपको दिखाई नहीं देता है तो उसमें हम क्या करें आँख का जात कराईए और चस्मा लगाईए दिखेगा आपको कि इस देश की जनता ने क्या किया हमको आसा करते थे हम उमीद करते थे कि अभी सेख मनर जी जी ज समा मांगते इस देश से उस पर इस देश से समा मांगते नहीं मांगें नहीं मांगेंगें नहीं मांगेंगें क्योंकि पस्चिम मंगाल में वे जैसे चिरहरन हो रहा है महिलाओं पर अत्याचार हो रहा है और जो आम लोगों पर अत्याचार हो रहा है वो उनको नहीं दिख सभापती महदा है इसी सदन में अधीर रंजन चौधरी जी ने अधीर रंजन चौधरी जी ने आपने मन का भड़ास और मन का तकलिप कई बार सदन के पटल पर उतारा दिसा की मिटिंग नहीं हुई पाथ साल तक दिसा की मिटिंग नहीं होने दी पश्चिम बंगाल की सरकार ने और लोग तंत्र की बात करते हैं इनको क्या अधिकार है लोग तंत्र की बात करने का इनको कौन सा हक है लोग तंत्र की बात करने का मानी सदस ने जो नाम लिया है रिकॉर्ड में नहीं जाएगा जो मानी सदस ने नाम लिया है I think so you should have patience to hear me you must have patience to hear me जो नाम उन्होंने मानी सदस का लिया है वो रिकॉर्ड में नहीं जाएगा आप अब दो अब इधर बोलिए चेर्जें आम नाम मत लिए मांनी सभापती महोद है मानिय सदस मानिय सदस गॉरब गोगोई जी को नहीं वही थे यहां वो इस सदन में प्रिजेंट थे जब अधीर रंजेंड चौदरी नाम मत लिए वो प्रकास जी बैट जये है उनका नाम उनका नाम हमने वापस ले लिया लेकिन लेकिन सच्चाई है कि 17 में बैट जाएए ना जिपरकास जी बैट जाएए ना भाठेट STAR ज्यूर्मे को सभापती महधे आप यह कह रहा था कि 17 गोखवा के दारान जब आपका bahosare यह तो बहु है तो आप इनको कहना चाहिए तो यह इनको कहना चाहिए कि पस्चิ मंगाल में जशिर्ड हान वह जाज था यही कह दिए डेश के सामने इंदी बात खतम कर दो आप बैठ जाए जब काजिया बैठ जाए पिए आपने आए है बैठ आब आए है आप से आग रहा है कि आप अपना भासन करें और मानी सदस का नाम नहीं ले रहा हूं नाम हमने भी ड्रॉ कर लिया अब हम ये का रहे हैं कि 17 वी लोगसभा में 17 वी लोकसभाव में उस समय बान ये विरोधी दल के नेता और सबसे बड़े पार्टी के जो नेता थे उन्होंने सदन के अंदर कई बार अपनी पीड़ा का इधार किया कि उनके धेत्र में दिशा की बैठक होने नहीं दी जा रही है और गौरभ गोई जी बैठे हुए थे ग गौरभ गोई जी उसके गवाय है जैपर का जी तो उसमें थे नहीं यह कहां से जानेंगे तो इसलिए गौरभ गोई जी के सामने पीड़ा हुए आए यह वो सीट कॉंग्रेस को दिया नहीं एक कॉंग्रेस एक को सब आब उसके बाद भी लगे हुए हैं तो लगे रहे है मुनना भाई कुछ ने कुछ तो मिलेगा लेकि निनानवे वाला भी खतरा है साप का अगर काटा तो जीरो पर आईएगा लेकिन लगे रहिए जा करिए